अगर किसी के मी साथ कोई घटना घट जाती है तो उसож घटना की सूचना उस ब्यक्तिकों सम्वन्दित थाने पर देनी होती है और अगर वा घटना जो है। वा कॉगनिजेवल अफैन्स के अंतरगत आता है तो उस मामले में जो संबंदित जो थाना इंचार्ज है थाने के पुलिसी स्टेशन के उनको मुकदमा पंजिक्रित करना होता है और मुकदमा पंजिक्रित करने के बाद उस मामले में आगे की कारवाई करनी होती है आज की डेट में अगर देखा जाए तो यह सब कुछ कारवाई होती है सुचना मिलने के बाद जो मुगदमा बंजी कित करने का वह CRPC की धारा एक सो चौमण के तरहत की जाती है बट आने वाले समय में एक जुड़ाई 2024 से या कानून CRPC को चेंज कर दिया जाएगा भारती नागरियू स्रचा संहिता के द्वारा तो भारती नागरियू स्रचा संहिता अगर लाई जा रही है तो इसका मतलब कि कि इस कानून में जो भी चल आए CRPC इसमें कुछ कमिया होगी कुछ सुधार किये होंगे कुछ उसको एडवांस बनाए गया होगा तो कुछ न कुछ चीज़े ऐसी होंगी जो कि भारती नागरियू स्रचा संहिता में अलग होगी सेम तो होगा नहीं क्योंकि नया कानून आ रहा है तो आज कि इस वीडियो में यही बात करेंगे कि दोनो क्या बदलेंगी हाला कि अगर देखा जाए बात करें मुखदमा पंजिक्रित करने की जो कंडीशन है एक आम आदमी के नजर से अगर देखें तो इसमें कोई बदलाव नहीं होगा है बदलाव होने का मतलब क्या है कि सीधा सा यही रूल है सेक्सां बदल जाएगा 154 CRPC के संधीता के दहत पहले कानून में था कि मुखदमा पंजिक्रित करना है आने वाले कानून में मेरी बात लिखी हुई है बहुत सारे मुखद में पंजीकृत में पुलिस के द्वारें नहीं की जाते थे आने वाले दिनों में भारती नागरिक सुरच्छा संजिता के द्वारा भी बहुत सारे मुखद में पुलिस के द्वारें नहीं पंजीकृत की जाएंगे ऐसा होना है लेकिन उसमें एक चेंज पहुत ही श्ट्रॉंग किया गया है कुछ ऐसे अपराद होते हैं विशेस्तर महिलाओं के खिलाप अगर उस केस की सूचना मिलती है थाने पे और जो थाने के इंचार्ज हैं उस मामले में मुकदमा पंजिकर्ट नहीं कर दे तो खुद ही मुल्जिम बन जाएंगे उनके खिलाप मुकदमा पंजिकर्ट हो जाएगा ये भी बताया गया है कि धाराएं कौन-कौन सी होगी जो महिलाओं के खिलाप जो होनने वाले अपराद में जो धाराएं हैं जैसे कि रेब की जो धाराएं हैं जैसे धारा 64 हो गया धारा 65 हो गया धारा 66 हो गया धारा 68 हो गया धारा 70 हो गया धारा 71 हो गया इस सब रेब की धाराएं हैं भारती न्याय समीता की, भारती न्याय समीता में इन धाराओं के बारे बाताया गिया है, इन धाराओं में सजा कितनी है। इसके बारे मैंने एक separate वीडियो में बताया हुआ है, अगर आप चाहें तो जाके देख सकते हैं। अब इन धाराओं की सूचना इसके साथ साथ अगर महिला के साथ किसी तरीके की छेड़खाने की जाती है पत्मीजी की जाती है तो उसकी जो धाराएं हैं जो महिला के साथ अगर कोई भी अफेंस किया जाता है जैसे कि धाराएं 74 हो गया धारा 76 हो गया धारा 89 हो गया इस सब धाराएं अगर हैं महिला के अग्यंस में अगर होती हैं इस केस के भी सूचना अगर मिलती है तो मुकदमा पंजिकित करना ही करना है इसकी अलावा भी कुछ धाराएं हैं जिसकी जानकाली आपको होनी चाहिए जैसे एक धारा है धारा 129 जो की तेजाब का परियोग करने करके किसी को गंभीर चोड़ पहुंचा दी गई है उसकी सुचना या मानुत तसकरी की सुचना 143 के तब और 144 की जो धारा है मानुत तसकरी के लिए किसी को सुस्ड़ किया जा रहा है जो मैंänge बताया तिन धाराओं के बारे में अगर इसके से समवंदित सुचना पुलिस को मिलती है और अफसर इंचार जो हैं पुलिस के इस मामले में मुकल्मा पंजिकृत करके आगे की कारवाई अगर नहीं करते हैं तो अब उनके खिलाब मुकल्मा पंजिकृत होगा होगा भारती मिन्याय संगिता की धारा 199 के था अब करवाना कैसे है कोई अगर सिकायत लेकर पहुंचा कोई इंफार्मेशन देने थाने पहुंचा वहां से भगा दिया गया कुछ नहीं करना है इस उवारा नंबर पुलिस कंटोर रूम में फोन करिए फोन करने के बाद आप उनसे कहिए कि मैं अपनी बात को बताईए कि हमारे साथ ऐसी घटना घटी है और मैं उसकी सूचना देने थाने पर आया था यहां पर मेरी सूचना को दर्ज नहीं किया जा रहा है आप मेरी सिकायत को दर्ज करिए दर्ज करने एक बाद में उसका डेडी नंबर मुझे दीजी या मेरी कंपलेंट रिफेरेंस नंबर मुझे दीजी आपको जब कंपलेंट रिफेरेंस नंबर मिल जाएगा उस कंपलेंट रिफेरेंस नंबर को आपको अपने पास कहीं पॉलिस हैं या अगर मेट्रो पॉलिटन सिटी में आप रहते हैं तो डीशिपी जो है उस जिलेगी उनको भेज देना है इस पीड पोस्ट से भेज देना है अपनी इनफॉर्मेशन जो घटना आपके साथ घटी है उसको तो भेजना है एक अलग से उस थानेदार के अगेंस में धारा एक सो निन्यानवे की कंप्लेंट में लिखे अलग से सेप्रेट देना है इनी केस वहां से भी किसी कारण से कोई सुनवाई नहीं होती है एक सुपचहत्तर तीन के तहद कोट में जाएए और इमिजियेट जितना जल्दी हो सके आप कंप्लेंट केस फाइल करिए कि कि दिफियनेटली आपके मामले में मुकदमा पंजिकिर्थ होगा सिर्फ आपके मामले में नहीं होगा जो थाने दार महोगत हैं उनके खिलाब भी 1999 भारती नियाशनिता के तहब मुकदमा पंजी किर्थ होगा उमिद करता हूं दी गए इंफार्मेशन आपको समझ में आई होगी फिर भी आगा कोई सवाल है कोई सुझाव है तो मुझे कमेंट बाक्स में बताइए परियास करूंगा कि उसका उत्तर जल से जल दे सकूं थैं